हाई गाईज वेलकम बेक टो सुनामी कुवर्ड तो कैसे हो आप सब आए होप आप सब बहुत अच्छी होंगी तो आज हम करने वाले हैं एक पाल्र ने टोंट रहये हो आज आजाता है तो पालर में जो हम नीड होती हैं अललग तरह का सपाव रखने की तो इस तरीके से हम इस्पा क्रीम को लेंगे एक बोल में और प्रॉडक्ट उतना ही निकाले जितनी नीड हो उसके बाद अगर आपको जरुरत पड़ती है तो आप और प्रॉडक्ट निकाल सकते हो इस्पा करने के लिए आपके जो बाल होते हैं वो वेट होने चाहिए यानि यह मेरी पालर की स्टूडेंट्स हैं आपस में हेरिस्पा जो है करना सीख रही थी तो थोड़ी बहुत जो है आपको लगे की मिस्टेक वगएरा तो वह सब अवाइड कीजिए क्योंकि आप लोग भी इसी तरह से सीखते हो जो लोग बीगिनर सोते हैं इस तरह से सीखते हैं रहे हैं तो इस तरीक के से सेक्षन बना लेंगे जहांपे आपको दिख लहाँ रहे हैं बहुत अच्छे तरीकिए से मतलब बाल इतने WIL पानी नुट चुप लίचा है ह। उसके बाद hair spa के जो section होते हैं वो अगर आप मोटे भी रखेंगे तो चलेगा इतने मोटे भी नहीं होने चाहिए कि आपके बालों में product अच्छे से जाही ना पाए क्योंकि हम hair spa इसलिए करते हैं ताकि हमारे बालों को protein मिल सके हमारे जो damage है रहे वो अच्छे से नरिश हो सकें और बालों में एक natural sign बनी रहे तो इस तरीके से हम लेंगे section और apply करेंगे cream तो अगर आपको बीच बीच में ऐसे लगता है कि बाल dry हो रहे हैं तो आप water spray में कर सकते हो और जिनके बाल बहुत ज़दर rough हैं तो आप यहां पर vitamin E के capsule भी इस cream में mix करके उसके बाद application कर सकते हो और cream apply करने के बाद आपको जो इसमें merging है वो बहुत अच्छे से करना है emulsify बहुत अच्छे से करना है product को ताकि हर एक बाल के अंदर जो है product अच्छे से चला जाए और बाल जो है आपके shiny हो जाए रोज मर्रा की जो हमारी life होती है धूल, मिटी, dust की वज़े से और एक तो बस 24 घूटे जूड़ा बनाने की जो habit है वो सब की हो चुकी है मेरी तो बहुत ज़ादा है तो सब की बहुत habit है थी कि इन सब चीजों से बाल जो है बहुत ज़ादा damage होते हैं धूल, मिटी, धूप की वज़े से और हम लोग बालों का इतना ध्यान रखते नहीं है पहले के लोग बालों में हीना कोटिंग बहुत ज़ादा करते थे और उनके बाल इतने अच्छे होते थे आइलिंग वो लोग टाइम टाइम पे करते थे तो उनके बालों में इतनी मजबूती होती थी चमक होती थी और अब लोगों के बीजी सेडियल की वज़े से लोग जो है अपने हेर और स्किन पर ध्यान नहीं दे पाते तो इस पा इसको जो है इस प्रॉब्लम को ठीक करने का एक तरीका है ठीक आर्टिफिशल तरीका है नैचरल तो मैं नहीं बोलूंगी बट आटिफिशल एक तरीका है जिसे कि हमारे बालों की खुई वी शाइन है और उस को हम थोड़ा सा जो है मेंटेन करके रख सके अगर हम टाइम टाइम पर हेर इस पा लेते हैं तो जो हमारे बालों की जो है हालत काफी हद तक सही हो सकती है और आजकल एक तो लोग हीट वगेरा का बहुत जादा यूज़ करते हैं अब हम लोग पालर चलाते हैं तो हीट वगेरा का काम तो जो है बनता ही है बट डिपेंड करता है कि अगर हम हीट का काम कर भी रहे हैं तो हम as a heat protector जो product होते हैं उनको use करें ठीके बहुत सारे लोग direct ही जो है heat का जो use कर लेते हैं बालों पे तो उनके बाल कुछ टाइम बाद बहुत problem करते हैं तो इसलिए आप जब भी कोई service लें professional से ले और जिनको काफी अच्छे से काम आता है उनसे लें आजकर लोग 6-6 महीना पालर सीखें जगा जगा पे पालर खोल देते हैं नौलेज उनको उतना नहीं होता आप देखो पालर सीखने के तो ग्रूप में जो है 10 या 15 लड़कियां सीखती हैं बट कोई जरूरी तो नहीं कि सारी लड़कियों को जो है अब देखो टीचर तो एक साइसाइ लिए और आपका ट्रॉस्ट्रेट है कि उस पर अपनी सर्फिस कर वाई है करें कियों और यहां CC हो उप्राइल की हो जिस पर चीजिंग हो छो थीक है ऊर इस तरीके से जो है इस पा में पहले सबसे पहले सबसे 13 ही एक आपलाई होती है बालों पे यहां बां टो ग का आप देखिए दूसरे साइड भी हमने सेम तरीके से एप्लिकेशन करने के बाद बालों पे जो हम हीट देंगे और जहां बालों पे जो हम हीट देंगे पांच मिनट से ज्यादा हीट नहीं देंगे ठीक है तो हीट की वज़े से जो है आपका पी एच लेवल बैलेंस में र रोटीन मिल गया इसके बाद हम बालों को ठंडा होने देंगे और हेर वाश करेंगे अब यह लोग आपस में ही कर रहे थे तो इन्होंने खुद से हेर वाश कर लिया अगर आप किसी क्लाइट के कर रहे तो फिर आपको तो करना ही पड़ेगा ठीक है यहां का जो स्टैप है उसको जो है ड्राइ करेंगे बालों को बहुत से लोग यहां पर हीट प्रोवाइट करते हैं बालों को ठीक है हीट नहीं लगाना है अगर आपको इतनी ही जल्दी है तब जाके आप लगा सकते हो बट अभी अभी हमने बालों का क्या है ट्रीटमेंट क्या है बालों को हमने प्रोटीन दिया है तो अगर हम हीट लगाएंगे हीट लगाने से बालना बहुत ज़दा रफ हो जाते हैं तो इस तरीके से करेंगे और यहां पे सीरम अप्लाई ही करेंगे सीरम जो होता है सिर्फ आपके बालों को हीट से नहीं बचाता बलकि जो बाहर की धूल मिटी सीरम होते हैं जो कि हमें हेर की सर्विस के बाद अप्लाई करना होता है तो यह तरीका होता है हेर स्पा करने करेंगे